इंडिया में XSR 155 का क्रेज़ अभी तक बना हुआ है, चाहे टीवीएस कीवे एंड रॉयल एनफील्ड के बाइक्स अवेलेबल है। सिर्फ यही नहीं, जावा एंड यजदी में भी आपको प्लेंटी ऑफ रेट्रो बाइक की ऑप्शन मिल जाती है। तो XSR 155 की लॉन्च की वे 2019 से हो रही है। एंड क्या यामाहा इसे 2022 में लॉन्च करेगा या फिर आपको इस बाइक का लॉन्च देखने को मिलेगा 2023 में? तो आज के रिव्यू में आपको सारी डिटेल मिल जाएगी इसके लेटेस्ट लॉन्च अपडेट पर, क्योंकि ये बाइक इंडिया का मोस्ट अवेटेड बाइक है 150 सीसी रेट्रो सेगमेंट में। कहा यह जा रहा है कि ऑलरेडी XSR 155 का सस्ता सब्सटीट्यूट अवेलेबल है इंडिया में FZX, तो XSR 155 को कभी इंडिया में नहीं लॉन्च किया जाएगा। तो ऐसा बिल्कुल नहीं है, क्योंकि बांग्लादेश में भी FZX and XSR 155 एक साथ सेल किए जा रहे हैं। तो इंडिया में भी यामाहा को XSR 155 को सेल करने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी FZX के साथ। XSR 155 क्यों इतना मोस्ट अवेटेड बाइक है इंडिया में? ओवरऑल बाइक रेट्रो है, बट इसमें इंजन R15 version 4 का यूज़ किया जा रहा है, जिससे इस बाइक में आपको एक्सेलेंट परफॉर्मेंस मिलती है। तो क्या Yamaha XSR 155 को इंडिया में लॉन्च करेगा या नहीं? तो इसका लॉन्च थोड़ा सा डिले हुआ है, बट इस बाइक का लॉन्च आपको श्योरली देखने को मिलेगा जल्द इंडिया में। XSR 155 finally आपको इस बाइक का लॉन्च कब तक देखने को मिलेगा एंड इस बाइक का एस्टिमेट प्राइस कितना होगा? अपकमिंग बाइक्स के अपडेट के लिए आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें ताकि कोई भी इंपॉर्टेंट अपडेट मिस ना हो। चलिए शुरू करते हैं वीडियो। तो क्या Yamaha XSR 155 same international model spec को इंडिया में लॉन्च करेगा? होगा तो ये बाइक सेम इंटरनेशनल स्पेक के साथ, बट इसमें आपको सिंगल चैनल ABS मिलेगा, जो कि इंटरनेशनल XSR 155 में आपको ड्यूल चैनल ABS मिलता है। बाकी कोई भी और चेंजेस नहीं होंगे इसमें। सो बात करते हैं XSR 155 के डिज़ाइन पर। Overall design fully modern retro होगा एडवांस फीचर के साथ। फ्रंट में आपको राउंड हेडलाइट मिलेगी क्लिप ऑन हैंडल बार के साथ। फ्लैट सिंगल सीट पे इस बाइक में आपको मिल जाएगी प्रीमियम लेदर फिनिश के साथ। सीट हाइट हाई होगी, जो कि ऑफ रोडिंग पर्पस के लिए काफ़ी यूजफुल भी होगी। एंड टायर्स इस बाइक में आपको मिलेंगे dual purpose tyre, meter cluster fully digital होगा, अलॉय व्हील स्पोक डिज़ाइन में होंगे ट्यूबलेस टायर के साथ। फ्यूल टैंक काफ़ी स्लीक होगा। ओवरऑल वेट इस बाइक का काफ़ी लाइट होगा, जिससे इस बाइक में आपको अच्छी खासी परफॉर्मेंस मिल जाएगी। सो बात करते हैं इस बाइक के इंजन एंड स्पेसिफिकेशन के बारे। तो इंजन इसमें सेम R15 version 4 का यूज़ किया जाएगा, जो कि काफ़ी पावरफुल इंजन है यामाहा की तरफ से। इंजन साइज इस बाइक में आपको मिलेगा 155 सीसी लिक्विड कूल इंजन, जो कि पावर जनरेट कर देगा 18.4 एचपी तक। टॉर्क इस बाइक में आपको 14.1 न्यूटन मीटर ऑफ टॉर्क मिलेगा। एंड नंबर ऑफ गियर्स इसमें आपको 6 स्पीड गियर बॉक्स मिल जाएगा। फ्यूल टैंक की कैपेसिटी 10 लीटर तक होगी। एंड ओवरऑल वेट इस बाइक का होगा सिर्फ 134 केजी। सीट हाइट इस बाइक में आपको मिलेगी 810 mm तक। तो अगर आपकी मिनिमम हाइट 5 फुट 5 इंच है तभी आप इस बाइक को ईजिली राइड कर सकेंगे।
ओवरऑल माइलेज ये बाइक जनरेट कर देगा 40 किलोमीटर पर लीटर तक एंड टॉप स्पीड इस बाइक में आपको मिलेगी 135 किलोमीटर पर आवर तक। फ्रंट एंड एयर में सिंगल डिस्क ब्रेक होगी, सस्पेंशन फ्रंट में होगा upside down fork suspension and rear में आपको मोनोशॉक भी मिलेगा। टायर साइज इस बाइक में आपको सेम इंटरनेशनल वर्जन वाला देखने को मिलेगा। फ्रंट टायर साइज इसमें आपको मिलेगा 110/70 एंड रियर टायर साइज इसमें आपको मिल जाएगा 140/70। XSR 155 के अगर हम फीचर्स की बात करेंगे तो इसमें आपको राउंड एलईडी हेडलाइट सेटअप के साथ फुली डिजिटल मीटर कंसोल मिलेगा, जिसमें आपको ब्लूटूथ कनेक्टिविटी भी मिल जाएगी। फ्रंट में आपको सिंगल चैनल एबीएस मिलेगा एंड इसमें आपको स्लिपर एंड सिस क्लच भी ऑफर किया जाएगा। रेयर टेल लाइट एलईडी होगी एंड इंजन कूलिंग टेक्नोलॉजी इस बाइक में आपको मिलेगी liquid cool. Colour option latest होंगे। तो अगर Yamaha XSR 155 को अब इंडिया में लॉन्च करता है तो इस बाइक का अप्रॉक्सीमेट प्राइस होगा वन लाख फिफ्टी थाउजेंड तक। 2019 में जब कहा जा रहा था कि Yamaha XSR 155 को लॉन्च कर सकता है, तब इस बाइक का एस्टिमेटेड प्राइस था वन लाख थर्टी थाउजेंड तक। तो जैसे जैसे टाइम बढ़ा बाइक के प्राइजेस भी इंक्रीज हुए हैं, तो इस बाइक का अप्रॉक्सीमेट प्राइस होगा वन लाख फिफ्टी थाउजेंड तक। एंड इस बाइक का लॉन्च आपको 2022 में तो नहीं देखने को मिलेगा, यामाहा इसे 2023 के स्टार्टिंग में लॉन्च करेगा ऑटो इंडिया एक्सपो में। तो आप इस बाइक की लॉन्च की वेट कर सकते हैं, क्योंकि यामाहा 2023 के स्टार्टिंग में इस बाइक को लॉन्च कर देगा। तो आपकी फर्स्ट चॉइस कौन सी होगी इन दोनों में से, Yamaha XSR 155 या फिर TVS Ronin? Comment section में ज़रूर बताएं आपकी फर्स्ट चॉइस कौन सी है इन दोनों में से। बाकी ऐसे ही अपकमिंग बाइक्स की अपडेट के लिए आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें ताकि कोई भी इंपॉर्टेंट अपडेट मिस ना हो। एंड अगर आपके कोई भी क्वेश्चन है किसी भी बाइक के रिलेटेड, आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी डीएम कर सकते हो, आपको इंस्टेंट रिप्लाई मिलेगा। Till then take care of you and ride safe.